दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन को मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में हम सीखेंगे UI। UI means user interface. User interface CSS3 में क्या है, उसकी कौन सी प्रॉपर्टी है, कौन कौन सी वैल्यू है, वो आज आपको मैं डिटेल में बता देता हूँ। दोस्तों ये मेरा कोड है और ये आउटपुट है। तो दोस्तों कोड पे मैंने एक बॉक्स लगा के रखा है, उस बॉक्स की मैं यहाँ पे पहले हाइट भी दे देता हूँ। हाइट में दे देता हूँ 200 px और उसकी जो विड्थ है, विड्थ भी मैं दे देता हूँ 200 px, ठीक है। और उसकी एक बॉर्डर लगा देता हूँ, ठीक है। अब इसे सेव करके रिफ्रेश करता हूँ और इसके अंदर एक मैं क्या करता हूँ, एक कंटेंट लगा देता हूँ, यानी कि कोई टेक्स्ट ले लेता हूँ। तो मेरे पास लोरियम इप्सम की टेक्स्ट है, यहाँ पे मैं इसे सेव कर लेता हूँ और यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो ये जो टेक्स्ट है वो मेरे बॉक्स से बाहर जा रही है, ठीक है। बॉक्स से बाहर जा रही है तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, आपको पता है, ओवरफ्लो मैं हिडन दे दूँ या ऑटो दे दूँ, ठीक है। यानी कि जब बाहर जाएगी टेक्स्ट तो यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है जो user interface की प्रॉपर्टी है CSS3 में, resize. क्या है? resize. Resize means क्या है, मान लो मैं लगा देता हूँ vertical और अब इसे सेव करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आ गया है। resize कर सकते हैं हॉरिजॉन्टली हम, ठीक है। यहाँ पे हम हॉरिजॉन्टली इसे resize कर सकते हैं। अगर मैं हॉरिजॉन्टली resize नहीं करना है और vertical ये यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे vertical था, अब मुझे क्या देना है, horizontal. तो horizontal दूंगा तो आप देख सकते हैं, आप हॉरिजॉन्टली देख सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे हॉरिजॉन्टली देख सकते हैं। और दोनों चाहिए तो आपको यहाँ पे लगाना होगा बोथ। क्या लगाना पड़ेगा, बोथ। यानी कि आप अपना DIV है वो आप अपनी मर्जी से यहाँ पे छोटा बड़ा लंबा सब भी कर सकते हो, ठीक है। आप देख सकते हो ये था resize. और उसके बाद दोस्तों एक और प्रॉपर्टी है, क्या है, उसका नेम है आउटलाइन। User interface की प्रॉपर्टी आउटलाइन। आउटलाइन में दे देता हूँ मान लो 3px solid black, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, इसे सेव करके मैं रिफ्रेश करूंगा तो इस DIV है उसकी आउटलाइन आ गई। आप देख सकते हैं, इसे मैं जूम करूंगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। जो रेड बॉर्डर है उसके ऊपर एक आउटलाइन, एक बॉर्डर ब्लैक कर होके आ गई, ठीक है। तो उस आउटलाइन और हमारे जो मेन बॉर्डर है उसके बीच में मुझे एक स्पेस चाहिए, तो यहाँ पे एक प्रॉपर्टी है outline ऑफसेट क्या है, outline-offset. मान लो मैं उसके बीच में जगह कोई स्पेस देना चाहता हूँ तो मान लो मैं 5px दे देता हूँ और इसे सेव करके रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पे जूम आउट कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो। ठीक है, अब जूम करता हूँ, वो मुझे उसकी कोई आउटलाइन सॉलिड नहीं चाहिए, मुझे चाहिए डैश। तो यहाँ पे सेव करके रिफ्रेश करूँगा तो ये हो गई। तो दोस्तों resize और आउटलाइन और outline-offset वो है user interface की तीनों प्रॉपर्टियां हैं और इसका यूज CSS3 में भी आप कर सकते हो दोस्तों। तो अगली वीडियो में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।